नमस्कार दोस्तों, फाइनली यूपीएससी 2024 वाला नोटिफिकेशन आ गया है। जो डेट यूपीएससी ने पहले बता रखी थी उसी दिन नोटिफिकेशन आ गया है। और ये कितनी अच्छी बात है कि बिल्कुल टाइम से चलता है UPSC. State public service commission की तरह नहीं कि इनके एग्ज़ाम होने के बाद भी एग्ज़ाम की डेट पोस्टपोन होती रहती है और कुछ भी होता रहता है। तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर प्लान से तैयारी करने वालों के लिए डेट अनाउंस होना बहुत ज़रूरी है, प्री की भी, मेंस की भी और इंटरव्यू की भी। इस तरह से यूपीएससी का एक पूरा शेड्यूल होता है जो पहले से फिक्स होता है और उसी के अकॉर्डिंग वो चलती रहती है। तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में ऐसा नहीं होता, वहाँ पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। प्री हो जाता है तो मेंस की डेट नहीं आती है, मेंस की डेट आ जाती है तो बच्चे आगे किसको आ देते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। तो अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हो तो आपको यूपीएससी की तरफ जाना चाहिए, तैयारी करना चाहिए। अगर एक सही प्लान से आप चलोगे तो दो या तीन अटेम्प्ट में आप अच्छे से यूपीएससी निकाल सकते हो। अगर आप गांव में रहते हो, देहात में रहते हो तो भी संभव है, ज़रूरी नहीं है आपको दिल्ली जाना है। ओके, तो शुरू करते हैं। देखिए नोटिफिकेशन आ गया है, जिस डेट को आना था उसी डेट को आ गया है। फटाफट देख लेते हैं आपको क्या-क्या देखना है नोटिफिकेशन में। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है कि आज चौदह फरवरी है और आपको 5 मार्च 2024 तक इसका फॉर्म को फिल करना है। फॉर्म फिल करने का पूरा प्रोसेस इन्होंने दिया होगा, दिया हुआ है। इनकी वेबसाइट इन्होंने बता रखी है, ये वेबसाइट है और ऑनलाइन यूपीएससी गवर्नमेंट ऑनलाइन से इनका फॉर्म भराएगा। यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए ये रहा, ओटीआर के माध्यम से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उससे पहले देख लेते हैं कि वैकेंसी कितनी है। देखिए एक हज़ार छप्पन वैकेंसी है, बहुत अच्छी वैकेंसी आई है। और ग्रेज Last Date क्या है, 5 मार्च इसकी Last Date है। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपको, आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। आप ग्रेजुएशन का यदि लास्ट ईयर में तब भी आप फॉर्म भर सकते हो। एज क्या है, एज आपकी 21 से 32 के बीच में होनी चाहिए। एज की कैलकुलेशन एक एक दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग की जाएगी, एक अगस्त, एक अगस्त 2024 के अकॉर्डिंग की जाएगी। और एज रिलैक्सेशन कितना होता है, 5 साल का है एस सी एस टी के लिए, ओबीसी के लिए 3 साल का है। अटेम्प्ट की बात करें तो जनरल वाले 6 अटेम्प्ट दे सकते हैं, ओबीसी वाले 9 अटेम्प्ट दे सकते हैं और एस सी एस टी वाले अनलिमिटेड अटेम्प्ट दे सकते हैं। ये तो एक जो बेसिक आपको पता होना चाहिए फॉर्म भरने से पहले कि आप इन क्राइटेरिया में आ रहे हो या नहीं, तो ये चेक कर लीजिए। वैकेंसी बहुत अच्छी है इस बार, एक हज़ार छप्पन है, एक हज़ार क्रॉस कर गई है। तो आपको लग जाना है, अच्छी मेहनत करना है। एक हज़ार लोगों की किस्मत, एक हज़ार छप्पन लोगों की किस्मत इस साल यूपीएससी बदलने वाली है, ठीक है। तो आपको तैयारी करनी है। तो ये तो हमने देख लिया, इसकी वेबसाइट ये रही। अब आगे देखते हैं कैसे अप्लाई करना। ओटीआर भरना पड़ेगा आपको, ओटीआर के माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हो। ओटीआर में आप करेक्शन कर सकते हो, संभव है 12 मार्च 2024 तक। ये प्रोसेस है पूरा। उसके बाद Last Date बता दिए। Last Date में आपको एक बात ध्यान रखना है, 5 मार्च को 12 पीएम तक नहीं, आपको 6 पीएम तक ही फॉर्म भर सकते हो। तो Last Date का वेट नहीं करना है। यहाँ पे सेंटर भी मिलते नहीं है, जिन लोगों को दिल्ली सेंटर चाहिए उनको जल्दी फॉर्म भरना है क्योंकि ख़त्म हो जाते हैं सेंटर। तो इस तरह से आपको फटाफट फॉर्म भरना है। नेगेटिव मार्किंग का भी इन्होंने यहाँ पे लिख रखा है, नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और आप यहाँ पे पेपर भी देख सकते हैं, पेपर का किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा इन्होंने गाइडेंस के लिए नंबर भी दिए हुए हैं। आप दस से लेके पाँच के बीच में इनको फ़ोन करके एप्लीकेशन फॉर्म भरने से संबंधित कुछ भी जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। ये फ़ोन नंबर है। उसके अलावा वैकेंसी इन्होंने दे रखी है, एक हज़ार छप्पन वैकेंसी है, खूब सारी वैकेंसी है। फॉर्म प्लान क्या एग्जामिनेशन दो तरह से एग्जाम होता है, एक प्री होता है, उसके बाद मेंस होता है और फिर इंटरव्यू होता है। तीन फेज में एग्जाम होता है। तो प्री में दो पेपर होते हैं, पेपर फर्स्ट जीएस से संबंधित होता है, पेपर सेकंड सी सेट से संबंधित होता है। पेपर सेकंड में आपको तैंतीस प्रतिशत मार्क्स लाने अनिवार्य जीएस की कट ऑफ निकलती है, कट ऑफ के अकॉर्डिंग आपको कट ऑफ क्लियर करना होता है। एज लिमिट हमने देख ली, एज लिमिट एक अगस्त 2024 से आपकी एज लिमिट काउंट होगी। 21 साल के होने चाहिए आप और 32 साल के। बाकी रिलैक्सेशन है सही, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल। Minimum minimum education qualification graduation है। आप किसी भी इंडिया की किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, किसी भी कॉलेज से ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। उसके अलावा नंबर ऑफ अटेम्प्ट की बात कर लेते हैं। देखिए number of attempt S C S T के लिए अनलिमिटेड है, ओ बी सी के लिए नो अटेम्प्ट है और जनरल के लिए छः अटेम्प्ट होते हैं बत्तीस साल तक। अटेम्प्ट के बारे में इन्होंने कहा रखा कह रखा है कि फॉर्म फिल करने से अटेम्प्ट नहीं, अगर आप कोई भी एक पेपर में जब तक नहीं बैठोगे आपका अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा। Last Date का बता रखा दोबारा, आपको Last Date 12 पीएम नहीं ध्यान कर रखना है, 5 मार्च को 6 बजे तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो आपको Last Date का वेट नहीं करना है, जल्दी से फॉर्म को भरना है। ये उन लोगों के लिए जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट बनाना चाहते हैं, तो आप सर्टिफिकेट की इन्होंने डेट लिख रखी है एक अप्रैल 2023 के बाद बना होना चाहिए और 5 मार्च 2024 से पहले बना होना चाहिए। तो आपको अगर सर्टिफिकेट नहीं बनाया तो आपके पास ये लगभग कितने 20 दिन है, उसके अंदर आप अपना सर्टिफिकेट बनाइए ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का, और आप सर्टिफिकेट बना के बाद तीन साल का एज रिलैक्सेशन प्राप्त कर सकते हैं।
पैंतीस साल तक, ओबीसी वाले पैंतीस साल तक एग्ज़ाम दे सकते हैं। अटेम्प्ट आपके पास नो है। तो इस तरह से एग्ज़ाम की डेट सबसे इम्पोर्टेंट है। एग्ज़ाम की डेट छब्बीस मई, छब्बीस मई दो हज़ार चौबीस, ये जंग का दिन, छब्बीस मई 2024। जिन्होंने अभी से तैयारी शुरू नहीं की वो भी इस दिन एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं। काफ़ी टाइम है, बस आपको सही प्लान से, सही गाइडेंस से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो और फीस बहुत कम है, सौ रुपये आपसे यूपीएससी लेगी फॉर्म भरने के, वो भी उन लोगों से जनरल और ओबीसी से, बाकी एससी एसटी और डिसेबल कैंडिडेट के लिए फॉर्म पूरी तरह से फ्री है। तो इस तरह से ये पूरा हमने डिस्कस किया। आपको जल्दी से फॉर्म भरना है और लग जाइए तैयारी में। छब्बीस मई को एग्ज़ाम होने वाला है। All the best. Okay, thank you.